हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल है स्टडी ज्ञान पे। तो जैसे कि आप सबको पता ही है कि कुछ ही दिनों पहले मैंने आपके BSc 3rd Year यानी बीएससी फाइनल ईयर मैथ्स में आपकी एक बुक स्टार्ट करी थी जिसका नाम था Linear Algebra यानी रैखिक बीजावली, जिसमें हमने आपके सबसे पहले चैप्टर नंबर वन स्टार्ट करा इस, इस बुक में Vector Spaces यानी सदिश समष्टियाँ, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर आपके होता है। और इसकी दो क्लासेस आपकी ऑलरेडी हो चुकी है और आज इसकी थर्ड क्लास आपकी होने वाली है। तो जिन भी स्टूडेंट्स ने इससे पहले दो क्लासेस थी उनको नहीं दे रखा तो जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि आप जब तक उन दो क्लासेस को नहीं देखेंगे तो आज की क्लास आपको समझ में नहीं आने वाली है। इसलिए आप इससे पहले दो क्लासेस को जरूर देख लीजिएगा। हमने इसकी एक सेपरेट Playlist बना रखी है Linear Algebra के नाम से, वहाँ पर आपको सारी इसमें जितने भी वीडियो आने वाले क्लासेस आने वाली सभी आपको उस Playlist में मिल जाएगी। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जो भी स्टूडेंट्स अभी तक भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आपको हमेशा यहाँ पर बीएससी मैथमेटिक्स से रिलेटेड स्टडी मटेरियल आपको प्रोवाइड करवाया जाता है। साथ में जो आप हमारा TELEGRAM चैनल है Maths by AR STUDY GYAN के नाम से, आप उसे भी जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर आपको जितनी भी क्लासेस रहती है उससे रिलेटेड आपको नोटिफिकेशन वहाँ पर आपको प्रोवाइड करवाई जाती है, इस जिसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आइए आज की क्लास हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर आप आज का यहाँ पर आप ये क्वेश्चन देख सकते हैं। इससे पहले हमने आपको यहाँ पर जो दो एग्जाम्पल्स करवाए थे पिछली क्लासेस में, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं और काफ़ी बार पूछे भी गए हैं। और आज का जो क्वेश्चन है वो भी काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि ये भी काफ़ी बार यूनिवर्सिटी एग्जाम में पूछा गया है। ठीक है, तो यहाँ पर आप इस क्वेश्चन को बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। अगर आपको पिछली दो क्वेश्चन की अच्छी तरह से यहाँ पर समझ में आ चुके हैं वो क्वेश्चन, तो आज की क्लास में आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आने वाली है। यहाँ पर आपको देखिएगा क्वेश्चन क्या है कि संपूर्ण m इंटू एन वास्तविक मैट्रिक्स है, यानी एक ही एक मैट्रिक्स है, यानी अवयव जिसके जिनके अवयव कौन वास्तविक संख्या है, जिनके अवयव यानी एलिमेंट्स कैसे होंगे, वास्तविक संख्या होगी, यानी आपके रियल नंबर्स होंगे, का समुच्चय यानी उसका जो सेट है वो m वास्तविक संख्याओं के क्षेत्र आर पर मैट्रिक्स योग और मैट्रिक्स अदिश गुणन के सापेक्ष एक क्या होना चाहिए, सदिश समष्टि होना चाहिए, यानी वेक्टर स्पेस होना चाहिए। आपको प्रूफ यहाँ पर करना है। इंग्लिश में भी यहाँ पर बता देते हैं कि the set M of all m into n real matrix having their elements as real number is a vector space over the field R of a real number with respect to addition of matrix and scalar multiplication of matrix, जो कि काफ़ी सिंपल आपके लिए क्वेश्चन होने वाला है। सबसे पहले आप देखिएगा यहाँ पर हमारी एक मैट्रिक्स है जो कि यहाँ पर हम मानेंगे कि हमारे एम यहाँ पर किसको प्रेजेंट कर रहा है, मैट्रिक्स को प्रेजेंट कर रहा है, यानी आव्यूह को प्रेजेंट कर रहा है। तो यहाँ पर एम हमारा मैट्रिक्स है, यहाँ पर हमने क्या माना है, मैट्रिक्स जो हमारी है वो है यहाँ पर हमारी ए आई जे है, क्योंकि आप सबको पता है कि मैट्रिक्स को इस तरह से प्रेजेंट किया जाता है फॉर्मूले के अकॉर्डिंग। तो ए आई जेड इंटू यहाँ पर क्या एम इंटू एन, जो कि एक कोटि को प्रदर्शित यहाँ पर इसकी करता है, ठीक है, यानी इसके ऑर्डर को प्रेजेंट करता है। उसके बाद यहाँ पर देखिएगा जो आपकी जो ए आई जेड इसमें एलिमेंट्स होंगे इस मैट्रिक्स में वो कैसे होंगे, आपके किसमें विद्यमान होंगे, किसमें बिलोंग करेंगे, आपके रियल नंबर में। आर यानी क्या होता है, रियल नंबर होता है, यानी वास्तविक संख्या में ये बिलोंग करेंगे, जो कि हमारे क्वेश्चन में दे रखा है। अब आप सबको पता है कि जब भी आपको इसको सदिश समष्टि बताना है यानी वेक्टर स्पेस बताना है तो इसमें आपको पांच प्रॉपर्टीज़ का यूज़ करना पड़ेगा। पिछली क्लासेस में भी हमने ऐसे क्वेश्चंस करे थे, तो यहाँ पर आपको पांच प्रॉपर्टीज़ का यूज़ करना पड़ेगा। पहली कौन सी थी, दोबारा रिवीजन करा देते हैं हम आपका।
फर्स्ट थी आपकी आबेली ग्रुप यानी एबेलिन ग्रुप आती है, जिसके अंदर आपके तीन चार और चीज़ें आती है, जैसे आपके शून्य अवयव यानी जीरो एलिमेंट्स आ जाते हैं, ऋणात्मक अवयव आ जाता है, और आपके सहचारिता यानी एसोसिएटिव आ जाती है, कॉम्पिटेटिव आ जाती है यानी क्रम विनिमयता आ जाती है। तो अगर ये सब कंडीशन हो जाती है तो आपकी जो पहली प्रॉपर्टीज है आबेली ग्रुप की वो प्रूफ हो जाती है। उसके बाद जो सेकंड आपकी कौन सी आती है, बंटनता आती है यानी डिस्ट्रीब्यूशन आती है। थर्ड भी आपकी कौन सी होती है, डिस्ट्रीब्यूशन यानी बंटनता ही होती है। फोर्थ आपकी कौन सी होती है, गुणन सहचारिता यानी मल्टीप्लिकेशन एसोसिएटिव होती है। और अगर हम फिफ्थ की बात करें तो वो आपकी आइडेंटिटी होती है यानी तत्समक होती है। अगर ये आप पांचों को निकाल देते तो आप क्या कह सकते हैं कि ये सदिश समष्टि होगा यानी Vector Spaces होगा। ओके, तो उससे पहले भी हम यहाँ पर दो चीज़ और निकालते हैं। जैसे ही पांचों प्रॉपर्टीज़ लगाने से पहले हम यहाँ पर दो चीज़ और निकालते हैं, कौन कौन सा, एक तो हमारे यहाँ पर सदिश योग निकालते हैं यानी वेक्टर एडिशन निकालते हैं, और एक आपका यहाँ पर क्या निकालते हैं हम, आप देखिएगा अदिश गुणन यानी स्केलर मल्टीप्लिकेशन निकालते हैं। सबसे पहले हमें ये दो चीज़ें यहाँ पर निकालनी होगी। तो यहाँ पर आप सदिश योग यानी वेक्टर एडिशन करने के लिए हम क्या दो वेक्टर लेते हैं, एक तो अल्फा और एक बीटा। तो यहाँ पर आप देखेंगे अल्फा हमारे यहाँ पर क्या होगा, तो अल्फा, अल्फा यहाँ पर हमारा होगा ए आई जे, जो कि यहाँ पर आपके मैट्रिक्स को प्रेजेंट यहाँ पर कर रहा है, मैट्रिक्स के एलिमेंट्स को यानी अवयव को, जो एम इंटू एन यानी इसकी ऑर्डर ये है, और जो कि किसमें बिलोंग करता है, एम में यहाँ पर आपके बिलोंग करता है। एम यहाँ पर क्या होगा, मैट्रिक्स हो यानी अवयव यहाँ पर आपके हो जाता है, इसमें बिलोंग कर रहा है, इसमें विद्वान है। और बीटा यहाँ पर हमारे क्या होगा, अगर हम बीटा ले रहे हैं तो यहाँ पर क्या आएगा आपके elements B I J M into N यहाँ पर आ जाता है, जो कि मैट्रिक्स को प्रेजेंट कर रहा है, और ये किसमें बिलोंग करेगा, आपके मैट्रिक्स में यहाँ पर आ जाता है। अगर इन दोनों का मैं यहाँ पर एडिशन करें अल्फा प्लस बीटा का, तो आप देखिएगा ये क्या होगा, यहाँ पर ए आई जे यहाँ पर आपकी ये दिखाई दे रहा है बी आई जे यहाँ पर। अब यहाँ पर देखेंगे इन दोनों की जो ऑर्डर है एम इंटू एन, यहाँ पर भी एम इंटू एन यानी इनके ऑर्डर सेम है, तो हम इनका एडिशन आसानी से कर सकते हैं। कैसे होगा, पर देखिएगा कि A I J plus B I J इन्हें एक ब्रैकेट में लिख देते हैं और एम इंटू एन यहाँ पर हमारी मैट्रिक्स आ जाती है। और आप सबको पता है कि ये दोनों ही किस्में थे एम में यानी मैट्रिक्स के अंदर बिलोंग कर रहे थे, तो आप देख सकते हैं कि अल्फा बीटा भी हमारा किसमें प्रेजेंट करेगा, अल्फा प्लस बीटा भी एम में ही प्रेजेंट हमारे यहाँ पर बिलोंग करता है। अगर ये बिलोंग करता है तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर सदिश योग है या वेक्टर एडिशन है वो मैट्रिक्स में यहाँ पर आपके आ रहा है। अब बात करते हैं हम यहाँ पर अदिश गुणन की यानी स्केलर मल्टीप्लिकेशन की। तो इसमें हम स्केलर ले लेते हैं, अदिश ले लेते हैं, कौन सा वो होगा, ए होगा, जो कि किसमें बिलोंग कर रहा है, आपके आर में बिलोंग कर रहा है। आर हमारा कैसा होता है, रियल नंबर यानी वास्तविक संख्या में, और यहाँ पर हमारे अल्फा में यहाँ पर मैट्रिक्स क्या होगी, इसके elements A I J M into N से प्रेजेंट करें, जो कि आपके मैट्रिक्स में यहाँ पर आपके बिलोंग करती है। अब इन दोनों का एडिशन यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं तो ए इंटू अल्फा यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर ए बाहर रहेगा और यहाँ पर आपकी अल्फा की वैल्यू हम यहाँ पर रख देते हैं। अब आप देखिएगा जो ए है वो इस अंदर मैट्रिक्स से यहाँ पर मल्टीपल हो जाएगा, तो ए आपके अंदर चल जाएगा, आप देख सकते हैं। तो अभी यहाँ पर आपने बताया था कि यहाँ पर आप देखिएगा कि ए आई जे है यानी जो आपकी ये ए आई जे वो किसमें बिलोंग कर रहा है, आर में बिलोंग कर रहा है। तो आपका जो ये अंदर आया है ए और ए आई जे, ये भी आपको किसमें बिलोंग करेगा, आर यानी वास्तविक संख्या रियल नंबर में बिलोंग करेगा। तो हम क्या कह सकते हैं कि हमारा जो ए अल्फा है वो किसमें बिलोंग कर जाता है, हमारा मैट्रिक्स यानी आव्यूह में बिलोंग कर जाता है। तो इस प्रकार से हमने सदिश योग और अदिश गुणन तो निकाल लिया है। अब हम हमारी जो पांचों प्रॉपर्टीज़ है उसका यूज़ हम करने वाले हैं। तो इसमें पहली प्रॉपर्टीज़ कौन सी आती है आपकी, आबेली ग्रुप आती है और आबेली ग्रुप के अंदर भी तीन चार कंडीशन होगी। तो पहली कंडीशन कौन सी होती है? आपकी शून्य अवयव यानी जीरो एलिमेंट्स होती हैं। तो हम यहाँ पर एक जीरो ले लेते हैं जो कि किसमें बिलोंग कर रहा है, आपके वास्तविक संख्या यानी आपके रियल नंबर में बिलोंग कर रहा है, जहाँ पर आपके ए आई जे क्या होगा, यहाँ पर जीरो हो गया, यानी ए आई जे के जितने भी एलिमेंट्स अवयव होंगे उनसे हम मान लेते हैं कि वो जीरो है आपके, ठीक है। और जीरो इक्वल क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपके जीरो की मैट्रिक्स बना देते हैं, zero I J M into N, जो कि आपके मैट्रिक्स में बिलोंग करता है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखिएगा कि हमारा जो अल्फा है वो क्या होता है, आपको अभी बताया था A I Z M into N है, यहाँ पर आपकी मैट्रिक्स है। अगर हम इनका एडिशन करते हैं जीरो प्लस अल्फा का, तो ये क्या होगा, यहाँ पर आपकी पहले जीरो की मैट्रिक्स आ जाएगी, फिर यहाँ पर आपकी अल्फा की मैट्रिक्स आ जाएगी जो कि अभी हमने यहाँ पर निकाली। तो जब हम यहाँ पर दोनों का ही एडिशन करते हैं तो यहाँ पर ए आई जे आ जाता है और इसे हम किससे प्रेजेंट करते हैं, अल्फा से प्रेजेंट करते हैं। यहाँ पर आपने देखा कि जीरो प्लस अल्फा से यहाँ पर क्या आ गया, अल्फा यहाँ पर आ चुका है। इसी प्रकार यानी सिमिलरली यहाँ पर आपके अल्फा प्लस अगर जीरो भी करेंगे तो भी आपके अल्फा आएगा। तो हम क्या कह सकते हैं कि अल्फा प्लस जीरो का हो या जीरो प्लस अल्फा का हो, वो आपके अल्फा आता है। तो ये इसमें कौन सा यहाँ पर आपकी प्रॉपर्टीज हो जाती है, शून्य अवयव यानी जीरो एलिमेंट्स हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर आपकी सेकंड आती है योज्य प्रतिलोम यानी एडिटिव इनवर्स, जिसे हम ऋणात्मक सदिश भी कह सकते हैं यानी नेगेटिव वेक्टर भी। तो यहाँ पर आप देखिएगा कि अल्फा हमारे यहाँ पर क्या A I J M into N जो कि किसमें बिलोंग कर रहा है, मैट्रिक्स में बिलोंग कर रहा है। और ऐसे ही हम यहाँ पर माइनस अल्फा लेते हैं जिसका कि एलिमेंट्स क्या होंगे माइनस आई आई जे, और जो भी आपके मैट्रिक्स में बिलोंग यहाँ पर करता है। अगर हम इन दोनों का एडिशन करते हैं अल्फा प्लस यहाँ पर माइनस अल्फा का, आप देखिएगा तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर ए आई जे से यहाँ पर ये माइनस हो जाएगा, आपकी क्या बन जाएगा, ये जीरो मैट्रिक्स यहाँ पर आपकी आ जाएगी, तो यहाँ पर आपकी जीरो आ जाता है। तो हम कह सकते हैं यहाँ पर अल्फा प्लस यहाँ पर आपके जो योज्य प्रतिलोम है माइनस अल्फा, इसका अगर एडिशन करते हैं तो क्या आता है आपके जीरो। इसी प्रकार अगर इनका हम यहाँ पर माइनस अल्फा प्लस अल्फा करते हैं तो भी यहाँ पर आपकी जीरो आता है, यानी इसमें योज्य प्रतिलोम यानी एडिटिव इनवर्स लग जाती है। उसके बाद यहाँ पर आपकी आबेली ग्रुप के अंदर ही थर्ड प्रॉपर्टीज है कि एसोसिएटिविटी, जो कि क्या है यहाँ पर आप देखिएगा, यहाँ पर हमारे अल्फा क्या होगा, ए आई जे होगा, बीटा हम यहाँ पर क्या मान लेते हैं बी आई जे, और हमारे यहाँ पर जो गामा है वो क्या हो जाता है सी आई जे यहाँ पर हो जाता है। और ये तीनों किसमें बिलोंग करते हैं, आपके मैट्रिक्स में यहाँ पर बिलोंग करते हैं, ठीक है, इसमें विद्यमान है। अब हम यहाँ पर क्या करते हैं, पहले जो अल्फा प्लस और बीटा इनका हम एडिशन कर देते हैं, उसके बाद में हम यहाँ पर गामा का एडिशन करेंगे। इस प्रकार हम लिख देते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर यहाँ पर अल्फा यानी A I J plus B I J इन दोनों का एडिशन हो जाता है, और यहाँ पर बाहर आपके सी आई जे यानी ये गामा की वैल्यू है। तो ये आप देखिएगा अब क्या होगा कि यहाँ पर ए आई जे है, इसकी ऑर्डर भी सेम है, एम इंटू एन, इसकी ऑर्डर भी सेम है, तो हम एडिशन कर देते हैं A I J plus B I J, ठीक है। और यहाँ पर बाहर क्या रहता है प्लस सी आई जे यहाँ पर आपके रहता है। अब आप देखिएगा कि अब यहाँ पर हम इनमें क्या करते हैं कि अब यहाँ पर भी इसकी एम इंटू एन ऑर्डर है, यहाँ पर भी एम इंटू एन ऑर्डर है, तो हम इन दोनों को एडिशन कर देते हैं। इसके लिए क्या करेंगे, हम यहाँ पर A I J plus B I J पे हम यहाँ पर ब्रैकेट लगा देंगे। कल की क्लास में मैंने आपको बताया था कि जो ऊपर ये लाइन होती है इसे हम क्या कहते हैं, लाइन ब्रैकेट कहते हैं। चाहे तो आप इसके ऊपर ब्रैकेट भी बना सकते हैं या ऊपर लाइन खींच के इसके ऊपर लाइन ब्रैकेट भी बना सकते हैं। यहाँ पर आप देखिएगा अभी हमने यहाँ पर इसे लिख रखा है A I J plus B I J, इसके ऊपर क्या है यहाँ पर ये ब्रैकेट है और फिर प्लस सी आई जे लिखा हुआ है। चाहे तो आप इसे एक प्रकार से और लिख सकते हैं कि A I J plus B I J और ये बाहर ब्रैकेट, बाहर प्लस सी आई जे। आप इस प्रकार से भी इसे प्रेजेंट कर सकते हैं, यानी ये ब्रैकेट का काम कौन करेगा, ये ऊपर लाइन ब्रैकेट यहाँ पर करती है। ओके, तो यहाँ पर क्या आ जाता है, यहाँ पर ये लाइन ब्रैकेट है, यानी एक तरह से कोष्टक ही है, ये ब्रैकेट है, और यहाँ पर ये प्लस सी आई जे यहाँ पर आपके आ जाता है। अब इसमें हम कौन सी प्रॉपर्टीज़ लगा रहे हैं, सहचारिता यानी एसोसिएटिविटी की प्रॉपर्टीज़ लगा रहे हैं। तो अब क्या होगा कि ए आई जे है वो आपका बाहर रहेगा और B I J plus C I J पे आपके क्या आ जाएगा, लाइन ब्रैकेट आ जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर हम क्या करते हैं कि जो बी आई जे है इनको हम यहाँ पर अलग लिख देते हैं, B I J M into N, और यहाँ पर आप देखेंगे सी आई जे उनको अलग यहाँ पर हम लिख देते हैं। तो अब यहाँ पर दोनों से क्या पता लगता है कि यहाँ पर बी आई जे का हम किससे प्रेजेंट करते हैं, बीटा से, सी आई जे को हम किससे प्रेजेंट करते हैं, गामा से, ए आई जे को किससे प्रेजेंट करते हैं, अल्फा से। तो इससे आपका क्या निकल के आ चुका है, अल्फा प्लस ब्रैकेट में बीटा प्लस गामा। और हमने इसकी शुरुआत किससे करी थी, अल्फा प्लस बीटा को पहले एडिशन करा था फिर गामा को, और इससे निकल के क्या आया, यहाँ पर आप देखेंगे कि अल्फा बाहर और फिर बीटा प्लस गामा ब्रैकेट में आ चुका है। यानी इसमें हमारी कौन सी प्रॉपर्टीज लग चुकी है, सहचारिता यानी एसोसिएटिविटी की प्रॉपर्टीज हमारी लग जाती है। उसके बाद आबेली ग्रुप के अंदर ही आपकी फोर्थ प्रॉपर्टीज आती है, क्रम विनिमयता यानी कॉम्यूटेटिविटी। इसमें क्या होता है कि आपके अल्फा है वो क्या हो जाता है, आपके ए आई जे हो जाता है, बीटा क्या हो जाता है, बी आई जे, जो कि दोनों किस में बिलोंग करते हैं, एम में बिलोंग यानी मैट्रिक्स में बिलोंग करते हैं। जब हम इन दोनों का एडिशन करते हैं अल्फा प्लस बीटा का, तो यहाँ पर क्या आता है, A I J plus B I J, हम दोनों का एडिशन कर देते हैं क्योंकि दोनों की ऑर्डर क्या है, सेम है। यहाँ पर एडिशन कर दिया। अब इन्हें क्या करते हैं, हम यहाँ पर बी आई जे को आगे लिख देते हैं और ए आई जे को हम यहाँ पर पीछे लिख देते हैं। जब हम ऐसा करते हैं उसके बाद हम इन्हें यहाँ पर सेपरेट भी कर देते हैं कि B I J M into N, यहाँ पे A I J M into N हम यहाँ पर कर देते हैं। और इसको हम किस प्रकार लिख सकते हैं, बीटा और ए आई जे को हम लिख सकते हैं अल्फा। तो आप देख सकते हैं क्या आ चुका है, बीटा प्लस अल्फा यहाँ पर आ चुका है। हमने शुरुआत करी थी अल्फा प्लस बीटा से और आ क्या चुका है, बीटा प्लस अल्फा, यानी इसमें क्रम विनिमयता यानी कॉम्यूटेटिविटी की प्रॉपर्टीज लग चुकी है। अब आप देखेंगे कि जो हमारे यहाँ पर फर्स्ट प्रॉपर्टीज थी इसके अंदर चार एक कंडीशन आई थी, शून्य अवयव यानी जीरो एलिमेंट्स आई थी, सेकंड यहाँ पर योज्य प्रतिलोम यानी एडिटिव इनवर्स आई थी, थर्ड सहचारिता यानी एसोसिएटिविटी के प्रॉपर्टीज आई थी, फोर्थ कौन सी आई थी, क्रम विनिमयता यानी कॉम्यूटेटिव। जब चारों ही निकल के आ चुकी है तो हम इसे क्या कह सकते हैं कि एम प्लस के लिए यहाँ पर क्या है, ये प्लस के लिए आपका क्या होगा, ये एक आबेली होगा यानी एबेलियन यहाँ पर आ जाता है। तो यहाँ पर आप लिख दीजिएगा कि एम प्लस इज एबेलियन, ठीक है, यहाँ पर हमारे आ चुका है, जैसे कि हमने पिछली क्लासेस में भी आपको बताया था, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर हमारी फर्स्ट प्रॉपर्टीज आई है, अभी तो ये चार और प्रॉपर्टीज आना बाकी है। सेकंड कौन सी होती है आपकी बंटनता यानी डिस्ट्रीब्यूशन आती है। अब डिस्ट्रीब्यूशन भी कौन सा, जिसमें आपका सदिश योग तो हो और अदिश क्या हो, गुणन हो, यानी आपका वेक्टर एडिशन होगा और स्केलर मल्टीप्लिकेशन होगा। तो यहाँ पर आप देखिएगा कि सबसे पहले तो हम अल्फा की वैल्यू ले लेते हैं, जो कि क्या हो जाता है, ए आई जे हमारे एलिमेंट्स आ जाते हैं मैट्रिक्स के तौर पर, और बीटा के यहाँ पर क्या होता है, बी आई जे यहाँ पर आ जाता है जो कि आपके मैट्रिक्स में बिलोंग करता है, और ए हमारे यहाँ पर जो अदिश गुणन है स्केलर होगा वो क्या होगा आपका ए मान लेते हैं जो कि आपका आर यानी वास्तविक संख्या में आपका विद्यमान होता है रियल नंबर में। अब हम क्या करते हैं, जो हमारे यहाँ पे स्केलर अदिश है इससे मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं अल्फा प्लस बीटा से, यानी जो हमारा सदिश है उससे यहाँ पर हम वेक्टर से एडिशन यहाँ पर कर देते हैं, उस इस ए को मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं। यहाँ पर आप देखिएगा ए हमारे यहाँ पर बाहर रहता है, अल्फा क्या है ए आई जे और बीटा क्या आ जाता है बी आई जे हमारे यहाँ पर आ जाता है। ओके, अब यहाँ पर दोनों की ऑर्डर क्या सेम है, M into N M into N, तो हम यहाँ पर इसे एक साथ लिख देते हैं A I J plus B I J हम यहाँ पर लिख देते हैं। अब यहाँ पर जो ए है इन दोनों से क्या होगा, मल्टीप्लिकेशन होगा। मल्टीप्लिकेशन के होगा तो क्या होगा, ए ए आई जे आ जाता है, फिर यहाँ पर plus A B I J यहाँ पर आपकी आ जाता है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब इन्हें हम यहाँ पर अलग अलग लिख देते हैं कि A I J M into N और यहाँ पर A B I J M into M यहाँ पर हम लिख देते हैं। अब क्या करते हैं कि दोनों में ही हम ए एक को कॉमन ले लेते हैं, यहाँ से भी एक कॉमन आ जाता है और यहाँ से भी एक कॉमन आ जाता है, जिससे यहाँ पर ये वैल्यू आ जाती है, यहाँ पर ये वैल्यू आ जाती है। इस वैल्यू ए आई जे को आप क्या लिख सकते हैं, अल्फा लिख सकते हो, बी आई जे को आप क्या लिख सकते हो, बीटा, जिससे आपके क्या निकल के आता है, ए अल्फा प्लस आपके ए बीटा निकल के आ जाता है, जिसमें कौन सी यहाँ पर आपकी फॉलो हो रही है, डिस्ट्रीब्यूशन लॉ फॉलो हो रहा है, यानी बंटनता नियम आपके फॉलो हो रहा है। तो इस प्रकार आपकी सेकंड प्रॉपर्टीज भी निकल के आ जाती हैं। इसके बाद जो हमारे यहाँ पर थर्ड प्रॉपर्टीज है वो कौन सी है, जिसमें आपके सदिश गुणन होगा वो अदिश योग होगा। इसके लिए आपको बंटनता लगानी है, यानी डिस्ट्रीब्यूशन लॉ लगाना है। तो क्या होगा, distribution law for vector multiplication and scalar addition, जिसमें हमारे क्या होगा कि यहाँ पर आप देखिएगा अदिश योग के लिए यानी जो स्केलर एडिशन के लिए हम यहाँ पर स्केलर लेंगे ए और बी, जो कि आपके रियल नंबर वास्तविक संख्या में विद्यमान होता है, और सदिश गुणन के लिए हम यहाँ पर लेंगे अल्फा, जो कि क्या होता है, जिसके एलिमेंट्स क्या है ए आई जे, जो कि किसमें बिलोंग कर रहा है, मैट्रिक्स यानी आयु में आपके बिलोंग कर रहा है। तो यहाँ पर हमें ए प्लस बी का एडिशन कर देते हैं और इंटू में क्या आता है यहाँ पर आपके अल्फा यहाँ पर आपके रहता है। यहाँ पर क्या आ जाता है ए प्लस बी और अल्फा को हम किससे लिख देते हैं, यहाँ पर A I J M into N से हम यहाँ पर लिख देते हैं। उसके बाद क्या होगा कि ए आई जे है वो इस ए प्लस बी से क्या होगा, यहाँ पर मल्टीपल अंदर हो जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर ये अंदर आ चुका है। चाहे तो अभी मैंने आपको बताया था इसे आप लाइन ब्रैकेट के थ्रू भी लिख सकते हैं, इसलिए हमने यहाँ पर इसे ब्रैकेट लगाया, इसमें लाइन ब्रैकेट नहीं लगाया। आप चाहे तो इसमें लाइन ब्रैकेट लगा सकते थे। कैसे लिख सकते थे, देखिएगा कि ए प्लस बी इसके ऊपर लाइन ब्रैकेट फिर ए आई जे, आप इस प्रकार भी इसे लिख सकते थे। लेकिन हमने यहाँ पर एक ही क्वेश्चन में आपको दोनों प्रकार से बताया, एक बार लाइन ब्रैकेट से भी और बिना लाइन ब्रैकेट के भी, जिससे आपको अच्छे से समझ में आए, जो भी आपको अच्छा लगे उस प्रकार से कर सकते हैं। यहाँ पर हमने इसके ऊपर ब्रैकेट लगा दिया है ए प्लस बी और ब्रैकेट के बाहर ए आई जे, ठीक है, यहाँ पर आ जाता है। अब आपके क्या होगा कि यहाँ पर जो ए है पहले इनसे मल्टीप्लिकेशन होगा, ए आई जे आ जाता है, फिर बी से उससे होएगा तो बी आई जे यहाँ पर आपके आ जाता है। और फिर हम इन्हें यहाँ पर सेपरेट लिख देते हैं A I J M into N B A I J M into N, ठीक है। फिर अब क्या होगा कि इन दोनों में यहाँ पर आप देखेंगे ए यहाँ पर ए कॉमन आ रहा है तो हम यहाँ पर ए बाहर ले आ जाते हैं और यहाँ पर बी आ रहा है तो इसको बी को बाहर हम ले आते हैं। अब ए आई जे को हम क्या लिख सकते हैं, अल्फा बी आई, और यहाँ पर ए आई जे को भी हम क्या लिख सकते हैं, अल्फा लिख सकते हैं। यहाँ पर आपकी क्या आ चुका है, A alpha plus B alpha यहाँ पर आपके आ चुका है, यानी इसमें थर्ड प्रॉपर्टीज भी आपकी लग चुकी है, इसमें डिस्ट्रीब्यूशन लॉ यानी बंटनता नियम लग जाता है। उसके बाद यहाँ पर हमारी फोर्थ प्रॉपर्टीज आती है जो कि क्या है, अदिश गुणन के लिए सहचारिता। इसे आप इंग्लिश में भी लिख लीजिए, इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट्स यहाँ पर आप देखिएगा कि associativity, associativity for scalar multiplication, ठीक है, तो एसोसिएटिविटी फॉर स्केलर मल्टीप्लिकेशन। तो यहाँ पर आप देखिएगा अदिश गुणन के लिए यहाँ पर आपको सहचारिता निकालनी है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, ए और बी यहाँ पर हम जो हमारे जो कि कैसे अदिश यानी स्केलर है जो कि आपके रियल नंबर यानी वास्तविक संख्या में बिलोंग करते हैं। यहाँ पर हमारे अल्फा आ जाता है जो कि क्या है यहाँ पर A I J M into N जो कि किसमें बिलोंग कर रहा है, मैट्रिक्स में बिलोंग आपके इसमें विद्यमान होता है। अब ए बी यहाँ पर आपके मल्टीप्लिकेशन की फॉर्म में और अल्फा भी आपके इसमें होगा मल्टीप्लिकेशन की फॉर्म में होगा। तो यहाँ पर आपके ए बी आ जाता है और अल्फा की जगह क्या आ जाता है, ए आई जे यहाँ पर आपके आ जाता है। ये ए बी आपके इस ए आई जे से मल्टीप्लिकेशन यहाँ पर आपके हो जाता है। और फिर आप देखेंगे कि ए है वो यहाँ पर बाहर रहता है और बी ए आई जे वो यहाँ पर इससे अंदर अलग ब्रैकेट में यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन हो जाता है, क्योंकि इसमें कौन सी प्रॉपर्टीज लग रही है, सहचारिता यानी आपके एसोसिएटिविटी लग रही है। अब यहाँ पर ए तो बाहर चल जाएगा और बी आई जे यहाँ पर आपके एम इंटू एन यहाँ पर आपके आ जाता है। अब इसे भी हम अलग कर देते हैं, कैसे, यहाँ पर आप इसमें यहाँ पर हम अलग ब्रैकेट बनाएंगे और यहाँ पर बी को इस प्रकार और ए आई जे को हम इस प्रकार लिख देते हैं A I J M into N. और अब हम A I J M into N को क्या लिख सकते हैं, अल्फा लिख सकते हैं, आपको अच्छी तरह से पता लग ही गया है। और फिर इसे हम किस प्रकार प्रेजेंट करते सकते हैं कि ए ब्रैकेट में बी अल्फा। हमने यहाँ पर शुरुआत किससे करी थी कि ए बी आपके ब्रैकेट में था, फिर अल्फा था और यहाँ पर निकल के क्या आया आपके ए बाहर आ गया और बी अल्फा यहाँ पर आ चुका है। यानी इसमें कौन सी प्रॉपर्टीज लग चुकी है, सहचारिता यानी एसोसिएटिविटी लग चुकी है जो कि आपके मल्टीप्लिकेशन के लिए होती है। ओके, अब इसमें हमारे यहाँ पर जो लास्ट प्रॉपर्टीज़ है फिफ्थ वाली प्रॉपर्टीज़ देखिएगा जो कि यहाँ पर तत्समक यानी आइडेंटिटी के लिए होती है, जिसमें हमारा वन तो क्या होगा यहाँ पर आर यानी रियल नंबर में यहाँ पर विद्यमान होगा और अल्फा हमारे यहाँ पर क्या होगा A I J M into N होता है जो कि मैट्रिक्स यानी आव्यूह में बिलोंग आपके करता है। अब इनका हम मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं वन इंटू यहाँ पर अल्फा से डॉट यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन कर रहे हैं हम, तो वन बाहर और A I J M into N यहाँ पर वन है अंदर मल्टीप्लिकेशन होकर अंदर आ जाएगा जो कि ए आई जे वन से मल्टीप्लिकेशन होकर दोबारा ए आई जे बनाएगा और इसे हम किस प्रकार लिख सकते हैं, अल्फा से प्रेजेंट कर सकते हैं। तो आपकी यहाँ पर देख सकते हैं कि आपकी जो पांचों प्रॉपर्टीज़ हैं इसमें वो आ चुकी है। तो इस प्रकार हम क्या कह सकते हैं कि जो एम है वो आर पे एक कैसा होगा, सदिश समष्टि होगी, यानी M is a vector space on यहाँ पर आर आपके आ जाता है। ठीक है, M is a vector space on R. यहाँ पर आपकी ये ये क्वेश्चन भी प्रूफ हो जाता है जो कि ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है, इसलिए आप मोस्ट इंपोर्टेंट लगा लीजिएगा और इसकी अच्छी तरह नोट्स बना के आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा। सभी स्टूडेंट्स को नोट्स जरूर बनाना है क्योंकि नोट्स बनाने से आपकी अच्छी तरह से प्रैक्टिस होती है। और जिन भी स्टूडेंट्स को पीडीएफ चाहिए तो जैसे ही मैंने आपको पिछली क्लासेस में बताया था, जैसे ही आपका ये पूरा चैप्टर फिनिश हो जाएगा आपको इसकी पीडीएफ है वो हमारे ऑनलाइन पीडीएफ स्टोर पर आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी, जिसका लिंक आपको जल्दी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ में जो आप हमारा टेलीग्राम चैनल है Maths by AR study gyan के नाम से, आप उससे भी जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या आप टेलीग्राम पे सर्च करके भी इसे ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर आपको सभी क्लासेस से रिलेटेड नोटिफिकेशन प्रोवाइड करवाई जाती है। साथ में यहाँ पर आपको स्टडी मटेरियल भी प्रोवाइड करवाया जाता है। जल्दी हम यहाँ पर जो टेस्ट सीरीज है वो भी स्टार्ट आपके लिए कर देंगे, इसलिए आप जो टेलीग्राम चैनल है उसे जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। और आज की क्लास सब आपको कैसे लगी सभी स्टूडेंट्स को कमेंट करके जरूर बताना है और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें, जिससे हम जो आपकी क्लासेस है उससे कंटिन्यू कर पाए। इसलिए सभी स्टूडेंट्स को लाइक करके जरूर जाना है और साथ में इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और नेक्स्ट वीडियो का लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ में इस Linear Algebra की Playlist का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए और सीखते रहिए।